नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Vivek Bhardwaj. आप देख रहे हैं हमारा चैनल Technology with Vivek. दोस्तों, आज Google Chrome के कुछ ऐसे सीक्रेट टिप्स लेकर आए हैं जो कि आप लोगों के बहुत ज़्यादा काम आ सकते हैं। Google Chrome आप सभी लोग चलाते हैं और दोस्तों आ, आपको जो मैं बताने वाला हूँ उसमें ये कि आप यहाँ से सेटिंग्स में जाइए। सेटिंग्स में जाने के बाद दोस्तों ये जो ऑप्शन आता है साइट सेटिंग्स का, ये बहुत ही कमाल का ऑप्शन है और आप सभी लोगों को आ, इसको एक बार ज़रूर देखना चाहिए, इसकी एक एक सेटिंग्स को समझना चाहिए। आप देखिए दोस्तों, साइट सेटिंग में जाएंगे और यहाँ पर देखिए माइक्रोफोन का ऑप्शन लिखा है। यहाँ पर आप ये पता कर सकते हैं कि कितने ऐसे मोबाइल एप्लीकेशन आपके फ़ोन के अंदर हैं जो कि माइक्रोफोन का इस्तेमाल कर रहे हैं। आपको करना क्या है, माइक्रोफोन पर टैप करना है। अब आप देख सकते हैं दोस्तों, ये जो ब्लॉक की लिस्ट आपको दिख रही है, पहले हमने इसको सेट कर रखा है कि ये जब भी इस्तेमाल होना होगा तो वो पहले आपसे पूछेगा। और नीचे आप देख रहे हैं ब्लॉक्ड दो, ये दो जो वेबसाइट हैं इनको हमने ब्लॉक कर रखा है। आप इसको जो है दोस्तों यहाँ से परमानेंटली बंद कर सकते हैं, which means कि अब कोई भी आपके फ़ोन के माइक्रोफोन का इस्तेमाल नहीं कर रहा होगा। तो आप देख सकते हैं ये वीडियो भी जो मैंने बनाया है इसमें भी अगर वॉइस जाता है तो आप समझ सकते हैं कि ये एप्लीकेशन जो रिकॉर्ड कर रही है इसका भी माइक्रोफोन उतनी देर के लिए जो है दोस्तों बंद हो गया होगा। अब मैं आपको नेक्स्ट बताता हूँ जो और भी ज़्यादा काम की चीज़ है, लोकेशन। देखिए आप यहाँ से ब्लॉक कर सकते हैं। Ask before allowing sites to know your location, हमने रिकमेंड कर रखा है कि पहले कोई भी एप्लीकेशन आपकी लोकेशन के बारे में पूछेगा और आपसे इजाज़त लेगा, इसके बाद ही आप उसको लोकेशन देंगे। कई लोगों के फ़ोन्स में बाय डिफ़ॉल्ट लोकेशन ऑन रहती है और काफ़ी सारे एप्लीकेशंस उस लोकेशन का इस्तेमाल करके आपको ट्रैक और ट्रेस कर रहे होते हैं, तो इसका भी जो है दोस्तों आपको ध्यान रखना चाहिए। इसके बाद जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, आपने देखा होगा जब आप वेबसाइट ओपन करते हैं और काफ़ी सारी आजकल ऐसी कमर्शियल वेबसाइट्स एड ब्रेक आने लगे हैं कि अगर हम गलती से कहीं क्लिक कर दें या क्लिक करने पर कहीं और हमें रीडायरेक्ट कर दिया जाता है, तो ऐसे पॉपअप्स को एंड रीडायरेक्ट्स को ब्लॉक करने के लिए ये देखिए आप यहाँ से इसको बंद कर दीजिए। हमने दोस्तों दो एक्सेप्शन में दे रखी हैं। ये जो वेबसाइट है ये पॉपअप विंडो पर ही काम करती हैं इनकी लॉगिन्स, तो एक्सेप्शंस आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा आप सभी पॉपअप्स और विंडोज़ को जो है यहाँ से बंद कर सकते हैं। देखिए block site from showing popups and redirects, तो यहाँ से मैंने ऑन कर दिया है, ये अलाउड है अभी, और आप यहाँ से बंद कर देंगे तो ये यहाँ से जो है दोस्तों उसको ब्लॉक कर देगा। ऐसे ही दोस्तों काफ़ी सारे इसके अंदर ऑप्शंस आते हैं। आप देख रहे हैं थर्ड पार्टी साइन इन यहाँ जो लिखा हुआ है आ, हमने अलाउ कर रखा है। Sites can show sign in prompt for identity services, तो आप यहाँ पर कुछ थर्ड पार्टी वेबसाइट को अगर साइन इन देना नहीं चाहते हैं तो आप ऐड साइट एक्सेप्शन में जाने के बाद यहाँ पर जो है साइट का यूआरएल जोड़ दीजिए, तो उस साइट को जो है आप साइन इन नहीं होगा और वह साइन इन नहीं कर पाएगी। दोस्तों तो ये काफ़ी ज़्यादा काम का ऑप्शन है साइट सेटिंग का, आपको एक बार ज़रूर विजिट करना चाहिए आपके मोबाइल एप्लीकेशन में Google Chrome पे जाके और इनको कस्टमाइज़ करना चाहिए। दोस्तों ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो इंटरनेट की दुनिया में आपको सेफ़ रखेंगी, आपके डेटा को सेफ़ रखेंगी, आपके सर्फिंग को सेफ़ रखेंगी और आप आसानी के साथ ट्रस्ट करके जो है वेबसाइट्स को चला सकेंगे। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो सेटिंग्स संबंधी चीज़ें पसंद आई होंगी। इस वीडियो को शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट के माध्यम से आप मुझे बता सकते हैं आपको वीडियो कैसा लगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरा नाम है Vivek Bhardwaj. Thank you.